Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं axial vectors के बारे में। तो ये axial vector क्या होता है आज के इस वीडियो में कवर करेंगे, तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो बेसिकली स्टूडेंट्स, axial vector एक ऐसा वेक्टर है जो कि रिप्रेजेंट करता है रोटेशनल इफेक्ट को, क्योंकि नाम से क्लियर है एक्सिस के अलोंग क्या चीज़ होती है, रोटेशन होता है। तो एक ऐसा वेक्टर जो कि रिप्रेजेंट करता है रोटेशनल इफेक्ट, ओके, एंड ये जो रोटेशन होता है वो एक्सिस के अलोंग होता है, ओके, एंड ये रोटेशन किस डायरेक्शन में हो रहा है तो उसके लिए हम एनीवेज आगे आने वाले वीडियोस में पढ़ने वाले हैं right hand screw rule, okay. तो इस रूल पे अभी फिलहाल फोकस नहीं करते हैं क्योंकि हम आगे आने वाले वीडियोस में इन डिटेल में पढ़ने वाले हैं, ओके। तो फिलहाल इतना याद रखिए कि एक ऐसा वेक्टर जो कि रिप्रेजेंट करता है रोटेशनल इफेक्ट, एंड ये जो रोटेशन होने वाला है वो एक एक्सिस के अलोंग होने वाला है। तो इस टाइप के वेक्टर को हम क्या बोलेंगे, axial vector. यहाँ पे मिसप्रिंट है students, it is not the polar vector, it is a axial vector, क्योंकि यहाँ पे उस एक्सिस के अलोंग रोटेशन होने वाला है इसलिए इसको बोलते हैं हम axial vectors. ओके स्टूडेंट्स, अगर हम एग्जाम्पल के लिए बात करें तो टॉर्क हो गया, एंगुलर मोमेंटम हो गया, एंगुलर वेलोसिटी हो गई, ऐसे और भी बहुत सारे वेक्टर्स हैं जो कि इस axial vectors की क्लासिफिकेशन में या कैटेगरी में आते हैं। ओके, इस चीज़ के बारे में और थोड़ा सा एक्सप्लेन कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे इस एक्सिस के अलोंग रोटेशन होने वाला है, राइट। तो एक्सिस तो फिक्स है, एक्सिस के अलोंग रोटेशन दो टाइप से हो सकता है, या तो ये इस डायरेक्शन में रोटेट करेगा या फिर इस डायरेक्शन में रोटेट करेगा। ओके, तो देखिए ये जो डायरेक्शन है वो घड़ी के उल्टा यानी कि एंटी क्लॉकवाइज हो गया, एंड ये जो है ये क्लॉकवाइज, क्योंकि घड़ी के जैसे घूम रहा है तो क्लॉकवाइज रोटेशन बोलते हैं इसको। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे वही बोला गया कि axial vector और उसकी डायरेक्शन की जब हम बात करते हैं जो कि अलोंग द एक्सिस रोटेशन हो रहा है, तो डिपेंड करता है या तो वो क्लॉकवाइज होगा या फिर एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन होगा, जो कि इस डायग्राम में हमने आपको दिखाया। ओके स्टूडेंट्स, तो यही सिंपल सा concept था axial vectors का। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।